हमारी सेना है हमारा डिपेंस सेक्टर आजादी के बाद इतने सालों में जितना नहीं हुआ इतने रिफॉर्म हो रहे हैं हमारी सेना को आधुनिक बनाया जा रहा है हर चुनोत युटो हमारी सेना मुथ और जवाब दे सके इसलिए युद्ध के सामर्थवाली सेना बनाने के लिए हम बरपूर प्रयास कर रहे हैं रिफॉर्म कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं देश की सुरक्षा का मकसद ले करके बिते कुछ सालों में बहुत सारी चीजे बदली है सीडियास का पड़ बनेने के बाद इंटिग्रेशन और ससकत हुआ है आदनी स्वापती जी हमारी ससस्त्र सेनाओं के बीच उनके स्योग से जो लंबे समय से युद्य सास्त्र के निसातों का मत था कि भारत में थियेटर कमान जरूरी है आज मैं संतोस के साथ कह सकता हूँ इस सीडियस व्रवस्ता बंडे के बाद देश में सुरक्षा के लिए जरूरी थियेटर कमान की दिसा में प्रगती हो रही है आजर्णियस सरहाबती जी आत्मंदिर भर भारत उसमें हमारी सेना को आत्मंदिर भर बनाना उसकी भी बहुत बड़ी महत्वपों भूमिता निपाई जा रही है हमारी देश की सेना युवा होनी चाहिए सेना दुश्मनों के दास खटे करने के लिए होती है हमें हमारे युवाओं पर बरोसा होना चाहिए सेना युवाओं की ताकच बढ़ानी चाहिए और इसलिए हम लगातार युद्य योग्यव सेना बनाने के लिए रिफॉर्म कर रहे हैं समय पर रिफॉर्म ना करने के कारण हमारी सेना का बहुत दुख्षान हुआ है लेकिन इस सारवजेनी बाते कहने युवाओं नहीं होने के कारण मैं मुरे मूँ को ताला लगा करके बैठा हूँ आधनिय सभापती जी देश की सुरच्षा एक गंबीर मसला होता आधनिय सभापती जी ऐसे रिफॉर्म का उद्देश किसी भी परिस्थिति में अब आयुद्द के रूप बदल रहे हैं समसादन बदल रहे हैं सस्त्र बदल रहे हैं टेक्निक बदल रही हैं ऐसे में हमें हमारी सेनाओं को उसी चुनोतियों के नुरूप तैयार करना ये बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है जिसको निभाने के लिए गालिया खा करके भी जूठे आरोप सै करके भी मूँ पर ताला लगा करके हम काद कर रहे हैं ऐसे समय देश की सेना को आदूरिक बनाना सब्जक्ता बनाने के ऐसे समय कॉंग्रेस क्या कर रही है ये जूठ फ़ला रहे है इडिपेंस रिपांट के प्यासों को कमजोर करने का सरद कर रहे है आद ये सभावती जी दरसल कॉंग्रेस के लोग कभी भी वार्थियस सेनाओं को ताक्तवर होते नहीं देख सकते आद ये सभावती जी कौन नहीं जानता कि नहीरुजी के समाएं देख की सेनाए कितनी कमजोर होती थी हमारी सेनाओं में कॉंग्रेस नहीं जो लाखों करोरों के गोटा ले किये वही तरीका था जिस नहीं देख की सेनाओं को कमजोर किया है ये देख की सेनाओं को कमजोर किया जल हो खल हो नब हो सेना की हर आवस्चता में इन्होंने तेसाजाद हुआ तब से बर्साचार की परंपरा बनाएगा जीब को टाला हो पनडूबी को टाला हो बॉफोर्स को टाला हो इन सारे गोटानों ने देख की सेना की ताकत को बढ़ने से रोका है वो भी एक वक्त था अधानिय सभापती जी पांग्रेस के जमाने में हमारी सेनाओं के पास बुलेट टूप जैकेट भी नहीं हुआ करते थे सक्ता में रहते हुए बेश की सेना को तो परबाद किया ही किया उसको कमजोर किया ही किया लेकिन ये कारणा में विपक्ष में जाने के बाद भी चलते रहे विपक्ष में जाने के बाद भी सेना को कमजोर करने के लगाता प्रयात होते रहे जब ये कांग्रेस सरकार में थे तो फाइटर जेट नहीं लिए और जब हमने कोशिश की तो गांग्रेस हस्टर की साजिस पर उतर आई फाइटर जेट एरफोर्स तक न पहुँच पाए इसके लिए साजी से की गई और आदर्णिय सभापती जी ये बालग बुद्धी देखिए के राफेल के छोटे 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 खिलोने बना करके उडाने में मजा लेते थे देश की सेना का मजा को उडाते थे अद्धी जी कॉंग्रेस ऐसे हर कदम का और रिफॉर्म का विरोध करती है जो बारत की सेना को मजबुती दे बारत की सेना को मजबुत बनाए बाने सदशों सभा की कारवाई बाने प्रदान मंजीर के भाशन